हेलो प्यारे बच्चों, आप देख रहे हैं आपका YouTube चैनल प्रिज्म इंस्टीट्यूट और मैं हूं मदनलाल साहू। अपने कक्षा टेंथ की जो प्रश्नावली आठ पॉइंट चार है उन डिमांड द्वारा करवाई गई है, उसमें जो फर्स्ट पार्ट वो काफ़ी लंबा होने की वजह से बीच में रोक दिया था। जो सिद्ध करने वाले पांचवें प्रश्न में दस पार्ट थे, उसमें से तीन पार्ट करवा दिए। उसके आगे उसको कंटिन्यू करें तो ये चौथा प्रश्न अपना है। चौथे प्रश्न में ये दे रखा है कि वन प्लस सेक ए बटा सेक ए, इसकी जो वैल्यू है वो क्या होती है, sine square A upon one minus cos A के बराबर होती है। अपने को सिद्ध करवाना है। और वैसे ये प्रश्न इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि दो हज़ार जो तेरह है उसमें आ रखा है ये। अपने ही काम करते हैं, सबसे पहले इसका एल एच एस वाला पार्ट ले भी। वन प्लस में क्या दे रखा है, सेक ए, और बटे में क्या है, सेक ए। अब देखिए आप सिद्ध करने में सिद्ध करने में आपके पास साइन और कॉस आ रहा है, यहाँ कोई सूत्र नहीं लग रहा, तो एक ही आइडिया आता है कि आप इसको सेक को कॉस के पदों में लिख लो। तो जैसे आपका ये वन तो है, ये जो सेक है इसको क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन कॉस ए, फिर बटे में सेक को क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन में कॉस ए। अब आप ये देखोगे कि जो ऊपर दो पार्ट है, दोनों के अंदर एलसीएम आ रहा है, एलसीएम आप ले लीजिए। एलसीएम अगर आपने लिया तो एलसीएम क्या है, देखो कॉस है, कॉस की गुणा वन से तो क्या आएगा, कॉस ए और प्लस का वन, और बट्टे में आपका वन अपॉन में कॉस ए पड़ा है। इस कॉस ए से ये कॉस ए कैंसिल हो गया, कैंसिल होते ही अब आपके पास क्या बच गया है कि कॉस ए प्लस वन रह गया, कॉस ए प्लस वन और अपॉन में वन। इसको थोड़ा सा मैं ठीक लिख लेता हूँ, ठीक मतलब पहले वन को लिख देता हूँ, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। वन प्लस कॉस ए और अपॉन में क्या लिखा वन। अब देखिए यहाँ न तो कोई फार्मूला लग रहा है, न इसको आगे चलाया जा सकता है। आर एच एस को आप गौर से देखोगे तो नीचे वन माइनस कॉस ए चाहिए, क्या चाहिए, वन माइनस कॉस ए। ये आएगा कहाँ से, ये एक ही तरीके से आएगा जब आप वन माइनस कॉस ए का हर के अंदर जो डिनोमिनेटर है उस डिनोमिनेटर में आप मल्टीप्लाई करोगे, गुणा करोगे, तब आपको मिलेगा। तो एक काम करते हैं, वन माइनस कॉस ए के अंश और हर में गुणा करवा दें, तो वन माइनस कॉस ए की अंश व हर में गुणा, ये आपको थोड़ा सा दिमाग के अंदर रखना पड़ेगा। इसकी गुणा करनी पड़ेगी कि वन प्लस में कॉस ए बटा वन तो है, ऊपर भी वन माइनस कॉस ए से मल्टीप्लाई, नीचे भी वन माइनस कॉस ए से मल्टीप्लाई। ऊपर देखा तो ए प्लस बी गुणा ए माइनस बी है, तो A plus B into A minus B, तो आपको याद होगा कि A plus B into A minus B होता है, तो इसको लिख सकते हैं कि A square minus B square. तो ए यहाँ कौन है, वन है, तो वन स्क्वायर, बी कौन है, कॉस है, तो कॉस स्क्वायर ए, और बट्टे में एक से गुणा आप करोगे तो वन माइनस में क्या आएगा, कॉस ए।
तो वन का स्क्वायर आप खोलोगे तो one one minus cos square है और बट्टे में क्या आया, वन माइनस में कॉस है। आर एच एस को देखा तो नीचे वाला पार्ट तो आ गया, ऊपर वाला नहीं आ रहा, तो ऊपर वाला भी आ जाएगा। कैसे आएगा? साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर में एक ही फॉर्मूला है कि sine square theta plus cos square theta क्या होता है, वन। यदि मैं कॉस को उधर ले जाऊं तो यहाँ क्या रहेगा, sine square theta one minus cos square theta. तो देखिए ये फॉर्म है कि one minus cos square theta, one minus cos square theta है, उसको क्या लिख सकते हैं, साइन स्क्वायर थीटा। तो यहाँ लिखा जा सकता है साइन स्क्वायर ए और बटे में वन माइनस कॉस ए, जो कि आपके किसके आर एच एस के बराबर आ गया। हैंस प्रूव हो गया, सिद्ध हो गया। तो ऐसे क्या है, काफ़ी आसान प्रश्न है ये, है ना, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। अब <clears throat> इसी क्रम में और आगे चलते हैं, प्रश्न नंबर जो फाइव है वो कर लेते हैं। चार हो गए, इसके पांचवें प्रश्न को और किया जाए। तो इस चौथे प्रश्न को तो मैं मिटा देता हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न था ये, आ रखा है दो हज़ार तेरह में, हो सकता है इस साल भी आपको क्या है मिल जाए। नब्बे परसेंट चांस है इस प्रश्न के आने के, तो इसको आप गौर से करना। अब और आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या जो पांचवी है वो पांचवें के अंदर देखो ऊपर कुछ भाषा में दे रखा है, ये कह रहा है कि सर्वसमीका कॉसेक स्क्वायर ए बराबर one plus cot cot square A को लागू करके सर्वसमीका दे रखी हुई। ये कह रहा है कि कॉसेक स्क्वायर ए बराबर क्या होता है, वन प्लस में कॉट स्क्वायर ए है, इसको तो क्या करना है लागू, लागू करके लाना क्या है, प्रश्न क्या है, cos A minus sine A plus one, क्या दे रखा है, cos A minus sine A plus one बटा cos A plus sine A और माइनस वन बराबर। इक्वल्स टू के अंदर देखो क्या चाहिए इसको, इसको चाहिए भाई cosec A plus cot A, क्या चाहिए, कॉसेक ए और प्लस में cot A, cosec A plus cot A. तो इसे चाहिए कॉसेक ए प्लस क्या चाहिए कॉट ए, ये मान चाहिए। तो सबसे पहला काम कि आप इसका R H S L H S ले भाई, एल एच एस को लिखता हूँ। एल एच एस क्या है, cos A minus sine A plus one बट्टे में क्या आया भाई, cos A plus sine A और माइनस वन। अब यहाँ आते ही एक समस्या खड़ी हो जाती है। समस्या क्या खड़ी हो जाती है कि यहाँ कोई सूत्र नहीं लग रहा, सूत्र नहीं लग रहा, और सूत्र नहीं लग रहा तो उस कंडीशन में आप क्या करोगे, उस कंडीशन में आप क्या काम करोगे ऐसा कि कुछ मान आ जाए।
तो इसका एक ही तरीका भी, आप आर एच एस को देखोगे, आर एच एस में क्या आ रहा है, कॉट आ रहा है, तो कॉट अपने बना सकते हैं, कॉट अपने बना सकते हैं। कॉट कैसे बनता है, कॉस बटा साइन होता है। जैसे कॉट थीटा होता है ना, वो होता है कॉस थीटा बटा साइन थीटा, मतलब कॉस के अंदर किसका, साइन का भाग लगा दो। तो यहाँ पे भी देखो कॉस आ रहा है, साइन से डिवाइड करवा दें, फिर देख लेंगे जो भी होगा। तो अंश और हर दोनों में भाग करवा लेते हैं, किसका, साइन ए का। तो लिखना पड़ेगा साइन ए का अंश व हर में भाग, अंश व हर में भाग। तो भाग एक साथ न लिख के मैं सबके साथ अलग अलग लिख देता हूँ। देखिए ये कॉस ए है, इसमें भी किसका, साइन ए का भाग, ये माइनस का साइन ए आपका पड़ा है, इसमें भी किसका, साइन ए का भाग, प्लस का वन भी पड़ा है, इसमें भी आप काम करो साइन ए का भाग करवा लो, ये बटा। अब बट्टे में जो मैटर दे रखा है वो आपका क्या है, कॉस ए, इसमें भी साइन ए का भाग, और ये आपका साइन ए है, इसमें भी किसका, साइन ए का भाग, वन है, इसमें भी साइन ए का भाग। इससे देखो क्या बदलाव आएगा कि कॉस बटा साइन, पहला तो हो जाएगा कॉट ए, फिर माइनस कैंसिल हो गया दोनों, क्या रह गया वन, भाई कट गया ना साइन से साइन कैंसिल, भाग चला गया एक बार। वन अपॉन साइन क्या होता है, कॉसेक। तो देखिए आर एच एस में कॉट और कॉसेक का जो था ना वो कॉम्बिनेशन कुछ कुछ हद तक आ रहा है। कॉस बटा साइन फिर से ये आपका क्या आएगा, कॉट ए प्लस ये फिर से कैंसिल हो जाएगा और ये भी आपको वैल्यू क्या देगा, वन, और माइनस में ये क्या होगा, कॉसेक ए। ये मान आ गया। अब आपको ये भी गौर रखना है कि इस चीज़ को काम में आप ले सकते हैं, लेना भी है। पहले आप इसको एडजस्ट करो, ये जो वन आ रहा है ना उसको एकदम अलग करो, मतलब इन दोनों को मैं पास पास लिख देता हूँ, वन को मैं लास्ट में लिख देता हूँ। कुल मिला के क्या लिख सकता हूँ कि cot A plus cosec A minus one बटा इसमें क्या आएगा कि cot A minus cosec A और प्लस वन। ये मैंने इन दोनों को अलग अलग करवा दिया। क्या ऐसा करने पर कोई फ़ायदा होगा, कोई बेनिफिट अपने को ऐसा मिलने वाला है क्या? तो मिलने वाला अगर बेनिफिट है तो आप उसको लगा सकते हैं। कैसे लागू करोगे, कैसे इसको लागू करोगे? तो देखिए कि लगभग जो हर होता है ना, हर में तो आपको चेंजिंग नहीं करवाने होते हैं, जहाँ तक पॉसिबिलिटी हो कुछ नहीं करवाना। हर तो जैसा आ रहा है या तो हट जाना चाहिए या और छोटा हो जाना चाहिए, तो हर को तो एक बार पड़ा रहने दो। अंश में ये काम कर सकते हैं, ये करा इसका भी प्रयोग करो। तो ये जो वन है ना, वन की जगह आप यहाँ से वैल्यू लिख सकते हो कि जो कॉसेक तो है ही, कॉट को यहाँ ले आओ, तो cosec square A minus cot A बराबर क्या होगा, वन। तो देखिए ये cot A plus कॉसेक ए पड़ा है, ये नेगेटिव है ना, मैं इस वन की जगह लिख रहा हूँ, क्या लिख रहा हूँ मैं, कॉसेक स्क्वायर ए माइनस में कॉट स्क्वायर ए, ये लिखा। और जो बट्टे में आपका मैटर जैसा था मैं उसको उसी प्रकार उसी फॉर्म में लिख रहा हूँ, कॉसेक ए और प्लस वन, इससे एक बेनिफिट हो जाएगा। इसमें कॉसेक पहले आ रहा ना, इसमें कॉट बाद में आ रहा है, इनमें भी आप आगे पीछे कर लो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। कॉसेक को पहले लिख लो, ये लो कॉसेक को आप पहले लिख सकते हो, नहीं पढ़ा है फिर देख लेंगे, ठीक है। एक बार मैं लिख देता हूँ, ये cot A plus cosec A minus, अब आप यहाँ देखोगे कि A square minus B square है तो ये टूट जाएगा भी, ए प्लस बी और गुणा में ए माइनस बी, ये टूट गया भी। और बट्टे में आपका ये जो cot A minus cosec A plus one ये पड़ा है। अब देखिए दो चीज़ें आपके पास, मैं इसको एक ब्रैकेट में डाल देता हूँ, ठीक है। ऊपर एक संख्या ये है, एक पूरी संख्या ये है। एक चीज़ कॉमन आ रही है, क्या कॉमन आ रहा है कि cosec A plus cot A, cosec A plus cot A दोनों के अंदर आ रहा है, तो ये इसको आप कॉमन ले लीजिए। तो मैंने जैसे cosec A plus cot A को कॉमन ले लिया, इन दोनों मैटर में से कॉमन लिया, तो बताओ ये तो पूरा बाहर चला गया, यहाँ तो क्या आएगा वन, ये माइनस का चिन्ह, इस ब्रैकेट में क्या रहा सिर्फ ये वाली वैल्यू, तो मैं इसको लिख रहा हूँ कि cosec A minus cot A, फिर बटे में जो आपके पास मैटर मेंशन है उसको लिखें भी cot A minus cosec A और प्लस वन। ये जो नेगेटिव है इसकी मैं अंदर मल्टीप्लाई करवा के अंदर जो छोटा ब्रैकेट है उसको मैं हटा देता हूँ। तो कुल मिला के देखो cosec A plus cot A, ये तो बाहर चल ही रहा है, ये क्या आएगा वन माइनस में, माइनस की गुणा कॉसेक से तो क्या आएगा कॉसेक ए, माइनस माइनस क्या होगा प्लस, ये क्या बन जाएगा कॉट ए। और बट्टे में जो पार्ट आपका पहले चल रहा था कि cot A minus cosec A plus one, ये चल रहा है। अब देखिए कि ये वाला मान और ये वाला मान सेम है, क्यों सेम है? देखो कॉट ए पॉजिटिव ये रहा प्लस का, कॉसेक ए नेगेटिव ये रहा, वन प्लस का ये रहा, तो इस ब्रैकेट से ये वाला कैंसिल, कैंसिल होते ही आपके पास क्या बच गया, ये रह गया cosec A plus cot A, ये आर एच एस के बराबर आ गया, ये सिद्ध हो गया। ये थोड़ा सा क्या है, लंबा प्रश्न है, थोड़ा सोचने लायक प्रश्न है, इसको काम में लेना पड़ रहा है, तब जाके प्रश्न की जो लेंथ है वो बढ़ गई। थोड़ा इंपॉर्टेंट क्या है, कम कह सकते हैं। तो ये भी समझ आया, तो इसको हटा के इसके आगे वाले छठे प्रश्न को और ले लिया जाए। छठा प्रश्न अच्छा है, परीक्षा में पूछ भी रखा है, शायद पिछले साल ही आया था छठा, पिछले साल आया था या एक दो साल पहले आया था, आया वो प्रश्न है ज़रूर आपके ये।
तो देखिए छठे प्रश्न में दे रखा है रूट में वन प्लस साइन ए बटा वन माइनस साइन ए। पांचवें का जो छठा प्रश्न है उसमें दे रखा है रूट में वन प्लस साइन ए बटा one minus sine A equals to में आपको लेके क्या आना है, आपको लेके आना है sec A plus tan A. क्या लेके आना है, sec A plus tan A. इसको भी आप इंपॉर्टेंट लगा ही लेना, ये भी अच्छा प्रश्न है। अब देखिए इसमें एल एच एस वाले पार्ट को लिया जाए, जैसे मैंने एल एच एस को लिया, रूट में क्या लिखा हुआ है, वन प्लस साइन ए बटा वन माइनस साइन ए। अब यहाँ सबसे बड़ी दिक्कत क्या है, दिक्कत ये नहीं है कि ये बनेंगे कैसे, सबसे बड़ी दिक्कत क्या है, रूट की आ रही रूट को हटाया जाए। तो रूट को हटाने का एक ही तरीका है, आप इसका क्या करवाएँ, परिमेयकरण कर दें, रेशनलाइजेशन आप करवा दें। तो वो कैसे होता है कि पहले जो मान दे रखा है उसको तो आप तुरंत उतार लो, उतार लिया। अब देखो जो बट्टे में जो चीज़ दे रखी है उनके बीच का चिन्ह बदल के फिर गुणा करो, मतलब वन माइनस साइन है ना, तो वन प्लस साइन ए के ऊपर गुणा और वन प्लस साइन ए के नीचे गुणा। तो देखो ऐसा करने से क्या होगा कि ऊपर तो सेम संख्या आ गई, सेम आते ही इसका मतलब वन प्लस साइन ए का होल स्क्वायर आ गया। नीचे आप देखोगे कि A minus B into A plus B, तो क्या होगा A square minus B square, मतलब वन स्क्वायर माइनस में क्या हुआ साइन स्क्वायर। समझ आया कि A plus B into A minus B होता है तो सूत्र क्या होगा A square minus B square, ये यहाँ लगाया अभी मैंने। अब आप देखिए ये रूट है, वन प्लस साइन ए का स्क्वायर ये पड़ा है, one minus sine square theta क्या होता है, कॉस स्क्वायर थीटा होता है, तो कॉस स्क्वायर ए लिखूंगा मैं। क्यों लिखूंगा, आपको ये जानकारी के अंदर है कि sine square theta plus cos square theta one होता है, और यदि मैं साइन को उधर ले जाऊं तो वन माइनस में क्या होगा साइन स्क्वायर थीटा, इधर क्या रहेगा कॉस स्क्वायर थीटा। तो one minus sine square theta, ये वन का स्क्वायर लो वन ही पड़ा जाएगा, one minus sine square theta क्या होगा कॉस स्क्वायर थीटा होगा। अब देखिए एक बेनिफिट हो गया, ऊपर होल स्क्वायर है तो ये संख्या रूट से बाहर आ जाएगी, बाहर आके क्या लिख सकते हो आप वन प्लस साइन ए, नीचे वाली संख्या का भी स्क्वायर है तो ये भी रूट के बाहर आ जाएगी, क्या बनेगा कॉस ए। यहाँ तो एक ही मान आ रहा है, आर एच एस में दो आ रहे हैं, तो एक काम करें ऊपर दो मान है अलग अलग डिवाइड करवा दें, तो वन में भी कॉस से डिवाइड और साइन के अंदर भी किसका कॉस का भाग आप करवा दें, तो वन अपॉन साइन तो क्या होगा सेक ए, साइन बटा कॉस क्या हुआ आपका टेन ए, ये आर एच एस के बराबर है। अच्छा प्रश्न है, छोटा भी है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, तो ये करने लायक प्रश्न है, इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर और आगे चलते हैं।
अब आगे चलते हैं, इसका जो सातवां प्रश्न है वो करते हैं भाई। सातवां भी अच्छा प्रश्न है, ये भी आ रखा है, ये भी इंपॉर्टेंट है। छठा सातवां दोनों अच्छे प्रश्न है। परीक्षा की दृष्टि से क्या है, महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके छठा सातवां। तो देखिए सातवां प्रश्न है वो भी ज़्यादा कठिन नहीं है, बिल्कुल आसान सा छोटा सा प्रश्न है। कुछ फॉर्मूले इसमें लगेंगे भी, जैसे ये करा है कि sine theta minus two sine square theta, two sine cube theta, sorry छठा नहीं, सॉरी सातवां है ना ये, छठा तो हो गया आपका, ये साइन वाला था, सातवां ये। सातवें में यहाँ दे रखा है साइन थीटा माइनस में टू साइन क्यूब थीटा बटे में शायद कॉस में होना चाहिए। देखिए कि two cos cube theta, two cos cube theta minus cos theta बराबर रिजल्ट क्या आना चाहिए, टेन थीटा। क्या आना चाहिए, टेन थीटा। इस बार एक ही जगह आपको थीटा ही दे रखा है। ये भी प्रश्न आया हुआ है 2013 के अंदर, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड 2013 में यह प्रश्न पूछा गया, हो सकता है इस साल भी पूछा जाए। तो देखिए इसको हल करवाएं, आप एक काम करें, इसमें एलएचएस वाले पार्ट को लें भी, एलएचएस को लिया, क्या दे रखा है, sine theta minus two sine cube theta two sine sorry cos cube theta minus cos theta. पहला काम होता है कॉमन देखना, तो कॉमन आ रहा है इस प्रश्न में, ऊपर आप देखोगे तो क्या कॉमन आ रहा है, साइन, तो यहाँ तो क्या बच गया वन, एक टू, एक साइन बार चला गया, कितना रह गया साइन स्क्वायर थीटा बटे में इन दोनों में से भी कॉस कॉमन आ रहा है, कॉस थीटा, ये हो गया आपका two cos square theta minus one. अब देखिए साइन बटा कॉस ये टेन आ जाएगा। अब आपके ब्रैकेट हट जाने चाहिए। अब आप ये गौर से देखो कि इन ब्रैकेटों को, है ना, इन ब्रैकेटों को आप किस प्रकार से हटा सकते हैं, आप किसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो भाई यहाँ तो कोई वैसे तो कोई फॉर्मूला है नहीं, एक काम ज़रूर हो जाएगा, ये साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर है ना, ये आपका वन है, तो अपने ये जानते हैं देखो कि sine square theta plus cos square theta क्या होता है, वन होता है। तो एक काम कर सकते हैं, जो वन है ना, एक तो वन ये रहा, इसकी जगह ये लिख सकते हैं, ये वाला वन है इसकी जगह भी आप ये लिख सकते हैं। तो मैं इन दोनों जगह ये लिख रहा हूँ भाई। तो देखिए साइन थीटा वन की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, sine square theta plus cos square theta, ये एक ही संख्या है, कोई दिक्कत नहीं, नेगेटिव लिख दो कि माइनस में टू साइन स्क्वायर थीटा, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। देखो कॉस को लिखा कॉस थीटा, ये जो टू कॉस स्क्वायर थीटा ये पड़ा है, ये माइनस का चिन्ह। अब मैं वन को लिखूंगा, दो संख्या आ रही है, बाहर नेगेटिव है, तो मेरे को छोटा ब्रैकेट काम में लेना पड़ेगा कि sine square theta plus cos square theta, ये काम में लिया।
अब देखो <clears throat> इसमें तो ये ब्रैकेट हटा के माइनस के अंदर मल्टीप्लाई करवाएंगे, ऊपर जो घट रहा है उसको घटाएं भी। जैसे साइन थीटा तो लिखा, ये साइन ये कॉस, ये साइन इसमें से घटेगा, तो पहले आप कॉस को लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि कॉस स्क्वायर थीटा तो है ही, यहाँ दो बार है साइन स्क्वायर थीटा, यहाँ एक बार, तो एक बार आप घटा दीजिए तो माइनस में क्या बच जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा। बट्टे में आप देखोगे कि कॉस थीटा तो है, अब ये two cos square theta minus के अंदर मल्टीप्लाई करवाएं भाई, तो minus sine square theta minus cos square theta. अब नीचे इसमें कुछ घटाएंगे, देखो तो ऊपर आपका साइन थीटा पड़ा ही है और साथ में cos square theta minus sine square theta ये आया हुआ था, बट्टे में कॉस थीटा बाहर था। अब देखो टू बार है ये कॉस स्क्वायर थीटा, ये वन बार है, ये पॉजिटिव नेगेटिव घटा दें एक बार, तो एक बार बच जाएगा कौन, कॉस स्क्वायर थीटा, और माइनस में क्या रह गया आपका साइन स्क्वायर थीटा। इससे फ़ायदा ये होगा कि ब्रैकेट कैंसिल कैंसिल होते ही क्या रहा, साइन थीटा बटा कॉस थीटा, जो कि क्या होगा टेन थीटा, किसके इक्वल आ गया, आर एच एस के इक्वल आ गया। तो ये वाला प्रश्न भी आसान है, इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब इसके और आगे चलते हैं, आठवां प्रश्न, दस ही है टोटल इस पर, है ना, सारे अच्छे अच्छे प्रश्न हैं और ज़्यादा कठिन नहीं। देखो सबसे बड़ी दिक्कत क्या है कि बच्चे ट्रिग्नोमेट्री के नाम से ही डरते हैं भाई। अरे डरना क्या, आप इसको दो बार करो ना, आराम से समझ आएगा। आप पढ़ो इसको, साथ साथ में इनमें सिद्ध करने वालों में आर एच एस का भी ध्यान रखना ज़रूरी है भाई। आर एच एस किस प्रकार से चाहता है वैसे ही मानों को सेट करना पड़ता है भाई। अब आगे चलते हैं, इसमें आठवां प्रश्न और करें भी, पाँचों छठा सातवां और आठवां। आठवें प्रश्न में क्या दे रखा है देखिए, ये कह रहा है कि sine A plus cosec A का स्क्वायर, क्या दे रखा है कि sine A plus cosec A का स्क्वायर, फिर प्लस एक वैल्यू और दे रखी है ब्रैकेट में कि cos A plus sec A का whole square, cos A plus sec A का होल स्क्वायर बराबर बराबर क्या है, seven plus seven plus tan square A plus cot square A, seven plus tan square A plus cot square, ये लेके आना भी। तो एल एच एस वाले पार्ट को लीजिए, तो एल एच एस को लिखना है, एल एच एस को मैं लिख रहा हूँ कि sine A plus cosec A का whole square cos A sec A का होल स्क्वायर, ये लिख दिया। अब लिखने के बाद अपने काम क्या करना है, सबसे पहले आप यहाँ होल स्क्वायर खोल दीजिए एक बार, ठीक है। फिर देखेंगे कि टेन बनेगा कॉट बनेगा। सबसे पहला आपका होल स्क्वायर खुल रहा है, क्यों खोलना चाह रहे हैं कि यहाँ से साइन स्क्वायर आएगा, यहाँ से कॉस स्क्वायर आएगा, तो वन तो बनेगा ही, आपको सेवन चाहिए ना, धीरे धीरे सात भी तो बनाना है, तो ये खोलो, A square plus two A into B ए मैं इसको पढ़ रहा हूँ, बी कॉसेक को पढ़ रहा हूँ, तो A square plus two A into B और प्लस बी स्क्वायर मतलब कॉसेक स्क्वायर ए, फिर प्लस इससे फिर खोलूँगा, देखो ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ए स्क्वायर, ए मतलब कॉस, बी मतलब सेक, ए स्क्वायर, फिर प्लस में टू ए इंटू बी और plus B square sec square A. अब देखिए यहाँ से ये साइन और कॉस ये वन बना लेगा, इन दोनों को पास पास लिख दो, sine square A plus cos square A. ये टू पड़ा है, साइन भी लिख रहा हूँ मैं, ये जो कॉसेक है ना गुणा में, तो इसको मैं वन अपॉन साइन लिख देता हूँ ताकि ये कैंसिल हो जाएगा। ये कॉसेक, चलो एक बार रहने दो, कॉसेक स्क्वायर ए प्लस ये जो टू है लिखा, कॉस ए को लिखा, सेक को क्या लिखूँ, एक बटा कॉस, और ये जो सेक स्क्वायर ए इसको भी लिखा, कॉस से ये कॉस कैंसिल, एक साइन से साइन कैंसिल, ये दोनों मिलके क्या हो गया वन, यहाँ कौन रह गया टू, एक टू आपका ये रहा, दो संख्याएं ये बच गई, क्या रहा कॉसेक और सेक ए, दो दो चार एक पाँच, पाँच हो गया, क्या रहा कॉसेक स्क्वायर ए और सेक स्क्वायर ए। अब देखिए पाँच हो गया, मतलब एक ये दे दे, अगर एक ये दे दे तो सात हो जाएगा, छः और एक क्या होगा सात। अब एक और एक देंगे कैसे, तो आपको फॉर्मूले आने चाहिए कि one plus tan square theta तो क्या होता है सेक्स स्क्वायर थीटा, और one plus cot square theta क्या होता है कॉसेक स्क्वायर थीटा। तो सेक्स स्क्वायर की थीटा, तो थीटा की जगह आप ये लिख सकते हैं क्या कि वन प्लस में टेन स्क्वायर थीटा। कॉसेक की जगह लिख सकते हैं कि one plus cot square theta, और ये फाइव आपका ये है, तो देखिए फाइव सिक्स सेवन, तो ये तो हो गए सेवन, टेन और कॉट दोनों आ रहे हैं, तो टेन को आप पहले लिखना चाहते हो तो पहले लिख दो, और कॉट को बाद में लिखना चाह रहे हो तो बाद में लिख दीजिए। ये आपकी आर एच एस के बराबर आ गए, ये अपना आंसर आ गया। तो थोड़े से आपको ये फॉर्मूले याद रखने, पहले खोलने, इनको खोलने के बाद कुछ संख्याएं जुड़ जाएगी, कुछ मैटर आपका कुछ कॉम्बिनेशन तैयार हो जाएगा। अब और आगे चलते हैं, प्रश्न नंबर जो आपका नवा है उसको देखते हुए, तो नवे प्रश्न में देखिए क्या मैटर दिया हुआ है उसको देख लेते हैं। तो मैं इसको तो मिटा देता हूँ, फिर नवे प्रश्न को हल करवाया जाए। उसके बाद आपको मैं जो टेबल है बनी हुई, मतलब किस प्रकार से बनती है वो मैं टेबल भी आज आपको सिखा देता हूँ। इस प्रकार से टेबल आपको रटनी नहीं है, आप एग्ज़ाम में दो मिनट का समय लगेगा। जाने के बाद जैसे आपको पेपर मिल जाए, पेपर से पहले नहीं बनाना चाहिए, हिसाब से पहले बच्चे क्या जाते हैं टेबल तैयार कर लेते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर मान लो फ्लाइंग आ जाए और आपने टेबल पहले से बना रखी है तो उस समय फ्लाइंग वाले भैया पकड़ सकते हैं, तो ये विशेष ध्यान रखें भी। तो देखिए आगे वाले प्रश्न में नवे में दे रखा है cosec A minus sine A. प्रश्न संख्या जो नाइन्थ है उसमें दे रखा है कि cosec A minus sine A है क्या, हम्म, उल्टा लिख दिया, हम्म, नवे में कॉसेक ही है, sorry, cosec A minus sine A bracket, एक ब्रैकेट और दे रखा है sec A minus cos A, sec A minus cos A, sec A minus cos A बराबर। सिद्ध करने में आपको क्या दे रखा है वो भी मैं लिख देता हूँ कि वन अपॉन में tan A plus cot A, one upon में क्या दे रखा है tan A plus cot A, ये लेके आना है। तो एल एच एस वाला पार्ट ये है, तो एल एच एस को आप लिखिए भी। एल एच एस में एक तो दे रखा है cosec A minus sine A, एक दे रखा है सेक ए माइनस में कॉस ए। अब मेरे को क्या चाहिए, मेरे को चाहिए टेन और कॉट चाहिए। तो टेन और कॉट आएगा कहाँ से, टेन और कॉट कहाँ से आएगा? तो एक काम हो सकता है, टेन और कॉट बन सकते हैं किसके द्वारा, टेन और कॉट मिलते हैं। अभी जो पिछले प्रश्न मैंने लिखवाया था कि one plus tan square theta बराबर क्या होता है, सेक्स स्क्वायर थीटा होता है ना भाई। देखो एक तो क्या बताया कि वन प्लस में टेन स्क्वायर थीटा बराबर क्या होता है, सेक्स स्क्वायर थीटा। यहाँ से यदि टेन चाहिए तो वन को आप उधर भेजो, तो देखिए कि tan square theta equals to क्या हुआ, sec square theta minus one. ऐसे आपका जो कॉट स्क्वायर थीटा है ना वो होगा cosec square theta minus one. तो कुल मिला के कॉसेक स्क्वायर चाहिए, तो कॉसेक स्क्वायर और सेक स्क्वायर चाहिए, आएगा कहाँ से, जब आप साइन को कॉसेक में लिख लोगे तो आ जाएगा। देखो कैसे कि कॉसेक ए माइनस साइन को क्या लिख दें, वन अपॉन कॉसेक ए, ये लिखा। इसी प्रकार सेक ए तो पड़ा है, कॉस को क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन सेक ए, ये लिखा। इन दोनों के अंदर आप एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम आपका क्या आएगा, कॉसेक ए आया, कॉसेक की गुणा कॉसेक से तो क्या बन गया, कॉसेक स्क्वायर ए और माइनस वन, और गुणा में आपके पास यहाँ भी एलसीएम क्या आएगा, सेक ए लिया, सेक की गुणा सेक से sec square A minus one. देखिए अब कुछ बेनिफिट आपको मिल जाएगा। तो बेनिफिट ये कैसे रहने वाला भी, आप इसको कैसे बनाओगे, बनाओगे मतलब वो सूत्र काम में लो कि cosec square theta minus one तो क्या होता है, कॉट स्क्वायर थीटा, मतलब कॉट स्क्वायर ए, और बट्टे में आपका कॉसेक ए पड़ा है, ये गुणा में। ऊपर वाला sec square theta minus one क्या होता है, टेन स्क्वायर थीटा मतलब टेन स्क्वायर ए, और बट्टे में आपका सेक ए पड़ा है। अब आप इसकी गुणा करवा सकते हैं, अब आप इसको मल्टीप्लाई है वो करवा सकते हैं। तो मल्टीप्लाई आप इसको किस प्रकार से करना चाहते हैं भाई, आप इसकी गुणा कैसे कर सकते हैं, कैसे इसको ला सकते हैं, कैसे अपने को टेन ए और प्लस में कॉट ए मिलने वाला है, कैसे यहाँ पे टेन ए और कॉट ए आपको मिलने वाला है। तो थोड़ा सा आप सोचिए कि यहाँ इस प्रकार से कोई मैटर बन सकता है क्या। तो देखो ये ऊपर वाला तो कैंसिल होगा क्योंकि टेन और कॉट अपोजिट होते हैं आपस में। कैसे कि देखिए दोनों का स्क्वायर है, तो मैं एक काम करता हूँ कि cot A into tan A को तो लिखा अंदर और स्क्वायर को मैं कहाँ लगा दूँ, बाहर लगा दूँ, और नीचे मेरे पास ये कॉसेक ए और सेक ए है। अब आप गौर से देखना कि ये जो कॉट है ना, कॉट को मैं लिख सकता हूँ वन अपॉन टेन ए और इसके गुणा में टेन ए तो पड़ा ही, ऊपर होल स्क्वायर है, पड़ा रहना तो कोई दिक्कत ही नहीं है। ये cosec A into sec A ये भी है, तो टेन से टेन कट जाएगा, कटते ही आपके पास क्या रह गया, ऊपर तो रहेगा वन, वन के ऊपर स्क्वायर है, लगा लो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब यहाँ देखिए कि नीचे कॉसेक और सेक के अंदर है, अपने को टेन और कॉट के अंदर चाहिए ना, एक काम करो इसको चेंज करवाओ, कॉसेक को लिख सकते हैं वन अपॉन साइन ए गुणा सेक को लिख सकते हैं वन अपॉन कॉस ए, लिखा कोई दिक्कत नहीं। लिखने के बाद, लिखने के बाद अब क्या मैटर करवाए जाए, अब अपने क्या काम ऐसा करवाएं ताकि उसके अंदर वो वैल्यू आ जाए जो हमें चाहिए। क्या चाहिए भाई, ऐसा आप कैसे करवाओगे मैटर को, सेट करवाना है मैटर को, क्या करना है, सेट करवाना है। तो कैसे सेट करोगे, देखो वन का स्क्वायर है तो ऊपर तो वन आ ही रहा है, इसकी कोई गंभीर समस्या नहीं है, ये दोनों मल्टीप्लाई के अंदर ही है, कोई समस्या नहीं है। आप साइन ए कॉस ए पास पास लिख लो, ये लो ऊपर वन कर दिया। अब ये जो वन है ना, इसकी जगह अपने को फॉर्मूला लिखना पड़ेगा तब जाके आएगा। ये वन ऊपर वाला है, ठीक है, ये जो वन है इसकी जगह मैं लिख सकता हूँ कि sine square A plus cos square है, ये तो वन ही तो होता है, और ये आपका साइन ए कॉस ए। अब मैं यहाँ अलग अलग डिवाइड करवाता हूँ, तो वन अपॉन में पहला जो साइन स्क्वायर ए है ना, इसमें किसका, साइन ए कॉस ए का भाग, कॉस स्क्वायर ए है इसमें भी किसका, साइन ए कॉस ए का भाग। तो होगा क्या, एक साइन कैंसिल, तो एक साइन बटा कॉस क्या बन गया टेन ए, फिर प्लस एक कॉस यहाँ से कैंसिल, कॉस बटा साइन क्या आएगा कॉट ए, ये आर एच एस के बराबर आ गया। तो थोड़ा सा आपको ये सिस्टमेटिक ढंग से आपको दिमाग के अंदर रखना। एक दो प्रश्न ऐसे हैं जो परीक्षा में जाने से पूर्व आप एक बार गौर से पढ़ें, उनको एक बार देखें भी क्या पूछ रखा है और इस प्रश्न को किस प्रकार से अपने स्टार्ट करें और कैसे इसको एंडिंग की ओर लेके जाएं। अब इसका जो लास्ट प्रश्न है दसवां, वो कर लेते हैं भाई। तो मैं इसको तो मिटा देता हूँ ताकि लास्ट जो दसवां प्रश्न है इस प्रश्नावली का उसको भी कर लिया जाए।
तो परीक्षा में आप आराम से बैठना, जाने से पहले, पेपर बैठने से पहले थोड़ा पानी ज़रूर पी लें। प्यास हो चाहे नहीं हो, पानी थोड़ा पीना चाहिए। पानी क्या करता है, दिमाग को शीतल और शांत रखता है, जिस जिससे आपके सोचने की जो शक्ति है वो बढ़ती है। आप का जो ग्लूकोज लेवल है, ये यूँ कह दें कि भाई भय के कारण होने वाली जो समस्या है, जिसको आप बोलते हैं बीपी लो होना, वो नहीं होती है। और शांतिपूर्वक आराम से पेपर को अटेंड करना, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो देखिए दसवें प्रश्न में तीन पार्ट दे रखे हैं। ऊपर तो दे रखा है वन प्लस टेन ए, ये दे रखा है कि वन प्लस में टेन स्क्वायर ए बटा वन प्लस में कॉट स्क्वायर ए, फिर बराबर बराबर इसमें और दे रखा है कि वन माइनस टेन ए बटा वन माइनस टेन ए बटा वन माइनस कॉट ए का होल स्क्वायर, फिर बराबर एक पार्ट और दे रखा है बराबर क्या है टेन स्क्वायर ए। ये चाहता है कि तीनों बराबर है क्या? ये भी प्रश्न आ रखा है, ये भी प्रश्न शायद पूछ रखा है, पता नहीं कौन से exam पूछा है, बाकी पूछा हुआ है। एक काम करेंगे, इसको इसके बराबर लें, फिर इसको इसके बराबर लें, तो तीनों आपस में क्या हो गए बराबर। पहले मैं इन दो को ले रहा हूँ, क्या लिखता हूँ कि one plus tan square A बटा one plus cot square A बराबर टेन स्क्वायर ए। ये एक समीकरण बनाई है, इसमें एल एच एस वाले पार्ट को मैं लिखता हूँ वन प्लस में टेन स्क्वायर ए बटा वन प्लस में कॉट स्क्वायर, ये मेरे को दे रखा है, ठीक है ना, ये लिखा। तो ये तो भाई फॉर्मूला ही है कि one plus tan square theta क्या होता है, सेक्स स्क्वायर थीटा, थीटा की जगह ये लिखा हुआ है। One plus cot square theta क्या होता है, कॉसेक स्क्वायर थीटा, तो थीटा की जगह ये लिखा, ये लिखा जाएगा। अब देखिए टेन आया नहीं, तो सेक को कॉस में बदलो कि वन अपॉन में क्या लिख सकते हैं, कॉस स्क्वायर ए, फिर बट्टे में कॉसेक को साइन में लिखो तो वन अपॉन में साइन स्क्वायर ए लिख सकते हैं। अब आप इसको गुणा में ले जाओ तो कुल मिला के वन अपॉन में कॉस स्क्वायर ए तो पड़ा है, ये साइन कहाँ चला जाएगा ऊपर, तो sine square A upon one, तो साइन स्क्वायर थीटा बटा कॉस स्क्वायर थीटा क्या हो जाएगा आपका टेन स्क्वायर थीटा। ये देखिए आर एच एस के बराबर आ गया, ये जो आपने लिया था इस आर एच एस के बराबर आ गया। इसी क्रम में आप दूसरे पार्ट को भी ले सकते हैं और उसके अंदर भी आप उस मैटर को कर सकते हैं। कैसे करना है, अब इस सेकंड वाले पार्ट में भी पहला और जो तीसरा पार्ट है उसको ले सकते हैं भी। दूसरा और तीसरा पार्ट देखो, दूसरे में क्या दे रखा है कि वन माइनस में टेन ए बटा वन माइनस में कॉट ए, इसका होल स्क्वायर है। आपको क्या लेके आना है, टेन स्क्वायर है। इसका भी एल एच एस वाला पार्ट ले लीजिए। एल एच एस में क्या दे रखा है कि वन माइनस में टेन ए बटा वन माइनस कॉट ए, इसका होल स्क्वायर है।
अब देखो होल स्क्वायर खोलने से तो क्या ये मैटर बढ़ेगा, आप इसको पहले साइन कॉस में चेंज करवा लें, फिर जाके देखेंगे कि टेन अपने पास आ जाएगा। तो देखते हैं आएगा कि नहीं आएगा, वो बाद की बात है, पहले आप चेंज करवाएं। टेन का क्या होगा, साइन बटा कॉस। इसी प्रकार कॉट को भी बदलो, क्या आएगा, कॉस बटा साइन। होल स्क्वायर आपको पड़ा रहेगा ना। अब देखो ऊपर वाले दोनों में आप एलसीएम ले लीजिए, तो एलसीएम जैसे आपने लिया, एलसीएम क्या है भाई, कॉस है, तो वन से गुणा कॉस ए माइनस साइन ए, फिर बटे में, बटे में आप यहाँ देखोगे कि इन दोनों में भी एलसीएम आपने लिया, तो एलसीएम क्या आएगा, साइन ए, साइन की गुणा वन से तो क्या आएगा, साइन ए माइनस में कॉस ए, और इनका होल स्क्वायर। अब ये काफ़ी बड़ा हो गया, इसको गुणा में उल्टा करके ले जाओ, तो देखो आप इसको यूँ लिख सकते हैं, कैसे कि cos A minus sine A ये पड़ा है, बटे में कॉस ए है, भाग वाले को गुणा में ले जाओ उल्टा करके, साइन तो कहाँ जाएगा ऊपर और नीचे आ जाएगा आपका sine A minus cos A. ये देखिए कट सकते हैं, अगर यहाँ नेगेटिव उल्टा दे रखा थोड़ा तब ये नहीं कट रहे। एक काम कर लेते हैं कि जो आपका cos A minus sine A, ये कॉस ए ये पड़ा है, इनटू में ये जो साइन ए है इसको लिखा, इस ब्रैकेट में से मैं इन दोनों में से नेगेटिव में कॉमन ले लेता हूँ, तो नेगेटिव कॉमन लेते ही कॉस तो हो जाएगा पॉजिटिव, पहले लिख देता हूँ साइन होगा नेगेटिव, बाद में लिख देता हूँ। ऊपर ये होल स्क्वायर आपका मौजूद है भाई हर जगह। अब ये फायदा हुआ, इससे ये कट गया, कटते ही ऊपर तो वन की गुणा साइन से साइन और नीचे कॉस की गुणा वन से क्या आएगा कॉस, एक नेगेटिव और है भाई नीचे, तो आप नेगेटिव को यहाँ लगा दो, स्क्वायर है, तो देखो माइनस में साइन बटा कॉस क्या हुआ टेन ए, ऊपर स्क्वायर है ना, तो इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ। देखो स्क्वायर से नेगेटिव कैंसिल और टेन स्क्वायर ए, ये आर एच एस के इक्वल आ गया। अब आप लास्ट में लिख सकते हैं कि देन ये तीनों आपस में क्या है इक्वल है, क्योंकि पहला लास्ट वाले इक्वल है, सेकंड लास्ट के इक्वल है, तो तीनों आपस में क्या हो गए इक्वल पार्ट आ गए। तो ये वाला प्रश्न भी अच्छा है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब आपको मैं टेबल बनाना सिखा देता हूँ, वो टेबल किस प्रकार से <clears throat> बनाई जानी है, कैसे आपको एग्जाम में जाते आपको पहले तैयार कर लेनी है। तो आठवें चैप्टर में और कोई ज़्यादा खास नहीं है। अब आपको टेबल आनी चाहिए, चेंज करने वाला मैटर मैंने आपको सिखा दिया, इसमें सिद्ध करने वाले पार्ट सिखा दिए। अब आपको अगर टेबल आ रही है तो सीधी वैल्यू रखनी है और कुछ नहीं करना, मान आपके पास आ जाएंगे। तो सबसे पहला काम क्या है कि कितने त्रिकोणमितीय फलन है लिखो भी, साइन थीटा, कॉस थीटा, उसके बाद टेन थीटा, टेन के बाद कॉट थीटा, कॉट के बाद सेक, सेक के बाद क्या आता है कॉसेक थीटा। इसका अपोजिट कौन होता है कॉसेक, साइन का, कॉस का उल्टा होता है सेक और टेन का उल्टा होता है कॉट। लाइन से लिखा हुआ है, पहले का लास्ट, सेकंड का सेकंड लास्ट और थर्ड का ये नीचे से थर्ड वाला।
तो ये अपने थीटा लिख देते हैं। पहला ज़ीरो डिग्री से स्टार्ट होता है, पहला क्या होता है ज़ीरो से, ज़ीरो के बाद चलता है तीस डिग्री, तीस के बाद ज़ीरो डिग्री तीस डिग्री आ गया ना, तीस के बाद चलेगा पैंतालीस डिग्री, पैंतालीस के बाद क्या आएगा साठ डिग्री, साठ के बाद क्या आएगा नब्बे डिग्री। ये सारे मान है। अब देखिए करना क्या है, ज़ीरो ना तो ज़ीरो के ऊपर तो आप क्या लिख दो, सीधा ज़ीरो, याद रह जाएगा। ज़ीरो के ऊपर क्या लिखा, ज़ीरो। अब इसमें एक चौथाई जोड़ते रहो, ज़ीरो में एक चौथाई जोड़ा तो आपके, आपको क्या मिलेगा, एक चौथाई तो मिलेगा। एक चौथाई में फिर एक चौथाई जोड़ा तो क्या हो गया, आधा बन गया ना। आधे के अंदर फिर एक चौथाई जोड़ा तो तीन बटा चार हो गया, थ्री फोर्थ हो गया। और थ्री फोर्थ में फिर वन बाई फोर जोड़ा, मतलब एक चौथाई फिर जोड़ा तो पूरा एक रुपया हो गया भाई। आप देख सकते हैं यहाँ ज़ीरो, ये पच्चीस पैसे, फिर पच्चीस पैसे जोड़ के पचास पैसे, फिर पच्चीस पैसे जोड़े पिचहत्तर पैसे, पिचहत्तर जोड़ते ही पिचहत्तर में पच्चीस पैसे और जोड़ा, एक रुपया आपका तैयार हो गया। तो इसी क्रम में आपको लिख देना है, लिख दिया। अब आपको क्या काम करना है, साइन के अंदर इनका रूट निकालना है। जीरो का रूट वर्गमूल क्या आएगा, जीरो। इसका रूट लोगे तो वन का रूट तो वन, फोर का क्या आएगा टू, इसका रूट लोगे वन बाई टू का तो वन का तो वन और टू का क्या आएगा रूट टू। इसी प्रकार इसका रूट लोगे तो थ्री का तो क्या आएगा रूट थ्री, फोर का क्या आएगा टू और वन का रूट क्या आएगा वन आएगा। लिख दिया। बस ये पहली लाइन ही आपको लिखनी आनी चाहिए, अब नहीं आए तो चलेगा। कॉस के अंदर क्या करना है, इस मान को यहाँ से चालू करके ऐसे लिख देना है। तो पहले यहाँ तो क्या आएगा वन, अब दूसरा यहाँ लिखा जाएगा रूट तीन बटा दो, तीसरा यहीं आएगा, चौथा इसको यहाँ लिखें एक बटा, ये आएगा जीरो। अब देखिए टेन का जो मान है ना, टेन कैसे आएगा, टेन कैसे आएगा भाई, टेन थीटा क्या होता है, टेन थीटा होता है साइन थीटा के अंदर किसका, कॉस थीटा का भाग है, लगा दीजिए। लाइट चली गई है आपकी, है ना, एक मिनट रुकिए, लाइट चली गई तो बीच में लाइट की दिक्कत आ गई थी, जो लाइट वापस आ गई है। <clears throat> मैं यहाँ बता रहा था आपको कि जो कॉस वाला मान है वो साइन के जो मान दे रखा है उसको उल्टा कर दीजिए, वन को ऐसे छाप दे उल्टा करके, ठीक है। और टेन क्या होता है, साइन थीटा में जब कॉस थीटा का भाग लगेगा तो आएगा। तो साइन की वैल्यू ऊपर पड़ी है, कॉस वाला नीचे पड़ी है। देखो बट्टे के अंदर ये लाइन आप बट्टा पढ़ोगे तो क्या है, जीरो में एक का भाग लगाओगे क्या आएगा जीरो। एक बटा दो में रूट तीन बटा दो का भाग करोगे, दो से दो कट गया, क्या आया ऊपर एक, नीचे क्या आया रूट तीन, सेम संख्या कट गई, क्या आया एक। इसका भाग इसमें दोगे तो दो कट गए, ऊपर तो क्या है रूट तीन और नीचे एक है, लिखने की जरूरत नहीं है। एक बटा जीरो, एक बटा जीरो हमेशा क्या होता है, इनफाइनाइट होता है, अनंत होगा। अब देखिए अब उल्टे करवाने, कॉट है वो किसका उल्टा है, टेन का, तो टेन का उल्टा कराओ तो जीरो इधर होता है तो उल्टा मतलब उस साइड क्या होता है, इनफाइनाइट, तो ये इनफाइनाइट आएगा। एक बटा रूट तीन का उल्टा क्या होगा, रूट तीन बटा एक, एक का उल्टा एक, एक रूट तीन है, इसका उल्टा क्या होगा, एक बटा रूट तीन, इनफाइनाइट का उल्टा क्या होगा, जीरो। ऐसे देखिए कि सेक किसका उल्टा है, कॉस का, तो वन का उल्टा क्या होगा, वन ही, रूट तीन बटा दो का उल्टा दो बटा रूट तीन, एक बटा रूट दो का उल्टा क्या होगा, रूट दो बटा एक, तो एक को लिखने की जरूरत नहीं, एक बटा दो का क्या होगा, दो बटा एक, एक को लिखने की जरूरत नहीं, जीरो का उल्टा क्या होगा, इनफाइनाइट। और कॉसेक होता है लास्ट किसका, साइन का उल्टा, तो जीरो का उल्टा इनफाइनाइट, एक बटा दो का दो, एक बटा रूट दो का रूट दो, रूट तीन बटा दो का क्या होगा, दो बटा रूट तीन, और एक का उल्टा क्या आ जाएगा, एक। ये आपकी टेबल तैयार हो गई। तो इस प्रकार से जाते ही आपको टेबल बना लेनी है। एक दो नंबर के प्रश्न आपके इस टेबल में से वैल्यू रख रख के निकालने वाले आएंगे तो उनको भी करना है। बाकी लगभग मैंने इस चैप्टर में सारे प्रश्न करवा दिए हैं और अब आप आराम से मन लगा के पढ़ाई करें। और यदि और भी कोई दिक्कत आ रही है कमेंट्स बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी और जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उसकी सीरीज़ क्या है जल्द ही स्टार्ट करवा दी जाएगी। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।